नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Rakesh baloda jhunjhunu पे स्वागत है। तो आज अपन बात करेंगे लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस से संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनकी। जो आपको पता है कि पंजाब लाइब्रेरियन की एग्जाम डेट है वो आ चुकी है, अठारह जुलाई है। तो इस समय आपको उन महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए जो बार बार एग्जाम में आ रहे हैं। यानी कि आपको पता रहना चाहिए कि आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर हैं वो पढ़ सकते हैं, Kvs का, DSSB का, एनवीएस का या एमपीपीएस का, जेटीओ का या अन्य जो भी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के जो पेपर हुए हैं सर्टिफिकेट लेवल पे और जो बीलिस लेवल पे, उन पेपरों को आपको बार बार पढ़ना चाहिए ताकि आपको इस प्रकार से पता लगे कि जो क्वेश्चन किस प्रकार से आ रहे हैं। तो चलो अपन क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में। आज अपन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है और आपको पता है कि इस Pdf का link है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अपन ने पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन तैयार किए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है पंजाब लाइब्रेरियन के लिए, उनके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं क्योंकि इन क्वेश्चनों के माध्यम से आपको ये पता लग जाएगा कि क्वेश्चन किस प्रकार से आ रहे हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे पंजाब लाइब्रेरियन एग्जाम में। तो पहला अपना क्वेश्चन है कि glossary, lexicon, thesaurus and vocabulary are the terms that are used. यानी कि सीधी सीधी बात करेंगे ग्लोसरी, लेक्सिकॉन, थिसोरस और वोकेबुलरी के समानार्थी शब्द हैं। यानी कि ये किसके एक समानार्थी शब्द हैं, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये आपके किसके समानार्थी शब्द हैं, ये आपकी डिक्शनरी यानी कि शब्दकोश के समानार्थी शब्द हैं। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। शब्दकोश के क्या है, एक सारे डिक्शनरी के क्या है, सारे शब्द हैं, यानी कि ग्लोसरी भी, लेक्सिकॉन भी, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। लेक्सी शब्द, ये लेक्सी शब्द से बना है लेक्सिकॉन, ये भी आपका क्या है कि पहले पूछा गया है कि किस शब्द से बना है, तो ये लेक्सी शब्द से बना है। थिसोरस, वोकेबुलरी, ये क्या है, शब्दकोश के समानार्थी शब्द हैं। अगले की बात करें, अगला अपना है क्वेश्चन की who give the concept of selective distribution of information, यानी कि एसडीआई सेवा, यानी कि चयनित सूचना प्रसार सेवा की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी। तो चयनित सूचना प्रसार सेवा की अवधारणा, एसडीआई की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी, तो आपकी दी गई थी हेंस पीटर लुहान। यानी कि सीधी सीधी बात करें एचपी लुहान के द्वारा दी गई। कब दी गई थी, तो वो दी गई थी आपकी सन उन्नीस सौ इकसठ में। कब दी गई, सन उन्नीस सौ इकसठ में दी गई थी। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। एचपी लुहान और भी संबंधित हैं पुस्तकालय में, आप बता सकते हैं कि उसका क्वेश्चन किस प्रकार से आता है, कोई कमेंट करके। अगला अपना क्वेश्चन है जो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और किस प्रकार से पूछा जाता है, थोड़ा सा ध्यान रखना। पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है भारत में, तो बात कर लेते हैं कि पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का जो कहाँ पे स्थित है, तो आपका कहाँ पे है, नागपुर महाराष्ट्र में। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि पेटेंट होता क्या है, पेटेंट होता क्या है और इसमें जो है क्या, तो बात कर लेते हैं पेटेंट क्या होता है। तो पेटेंट आपका शासन सरकार, पेटेंट आपका शासन सरकार शासन सरकार या आविष्कारकर्ता, शासन सरकार व आविष्कारकर्ता के मध्य समझौते का क्या होता है, एक समझौते का प्रमाण पत्र होता है पेटेंट। क्या होता है, शासन सरकार व आविष्कारकर्ता के मध्य समझौते का प्रमाण पत्र होता है, वो क्या होता है आपका पेटेंट होता है। पेटेंट का मुख्यालय कहाँ पे है, नागपुर महाराष्ट्र में। यह अधिनियम कब बना था, तो यह अधिनियम बना था सन उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ सत्तर में, यानी कि उन्नीस अगस्त सन उन्नीस सौ सत्तर में बना था पेटेंट। यानी कि जो आपके एक टॉपिक है I P R, I P R यानी बौद्धिक संपदा अधिकार। बौद्धिक संपदा अधिकार में ये क्या आते हैं, सारे आपके अधिकार आते हैं। दो तीन की और बात करते हैं, एक पूछता है कॉपीराइट, क्योंकि कॉपीराइट से भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कॉपीराइट से। तो कॉपीराइट की बात करें तो ये जो कॉपीराइट अधिनियम है ये भारत में कब बना, इसका मुख्यालय कहाँ पे है, कब लागू हुआ, तो यह अधिनियम बन तो गया था सन उन्नीस सौ सत्तावन में, लेकिन लागू हुआ इक्कीस जनवरी सन उन्नीस सौ अट्ठावन में, जिसका मुख्यालय आपका कहाँ पे है, दिल्ली में। और इसकी अधिकतम आयु कितनी है, तो लेखक की मृत्यु के साठ वर्षों तक ये अधिनियम क्या रहता है, लागू रहता है, यानी कि कॉपीराइट सुरक्षित रहते हैं। एक आपका ट्रेडमार्क अधिनियम है, ट्रेडमार्क, तो ट्रेडमार्क को भी थोड़ा ध्यान रखना। ये जो ये अधिनियम है ये आपका कब बना था, तो ये आपका बना सन उन्नीस सौ निन्यानवे में। कब बना, सन उन्नीस सौ निन्यानवे में, जिसका मुख्यालय कहाँ पे आपका, यानी कि इसका थोड़ा मुख्यालय के बारे में भी ध्यान रखना है। मुख्यालय क्या है कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, जिसका मुख्यालय आपका मुंबई में है। कहाँ पे है, मुंबई में इसका मुख्यालय है। तो इसका मुंबई में क्या है मुख्यालय ट्रेडमार्क का, इसका भी थोड़ा सा आपको क्या रखना, ध्यान रखना। पेटेंट की दो तीन बातें और बता देते हैं। पेटेंट, पेटेंट की जो समय अवधि क्या होती है, तो पेटेंट की समय अवधि होती है आपकी अधिकतम सोलह से बीस वर्ष होती है, न्यूनतम समय अवधि कितनी होती है, चार वर्ष होती है। ये चार वर्ष एक बार पीएचडी की इंट्रेंस एग्जाम थी जिसमें आपका पूछा गया था, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके बाद अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला अपना क्वेश्चन है which on the following is not a primary source of information, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सूचना का प्राथमिक स्रोत नहीं है। कौन सा एक सूचना का प्राथमिक स्रोत नहीं है। स्रोतों को किन किन व्यक्तियों ने बांटा, कौन कौन से प्राथमिक स्रोत होते हैं, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है सूचना स्रोत से, तो इनका राइट आंसर हो जाएगा अनुक्रमणिका पत्रिकाएं। इनकी जो इंडेक्सिंग की बात कर लेते हैं, अनुक्रमणिका पत्रिका की बात कर लेते हैं, ये सारे क्या होते हैं कि आपके द्वितीयक स्रोत होते हैं। द्वितीयक स्रोत होते हैं। द्वितीयक स्रोत कौन कौन से होते हैं, दो चार मैं आपको बता देता हूँ द्वितीयक स्रोत के बारे में। तो द्वितीयक स्रोत जितने भी संदर्भ ग्रंथ होते हैं, जितने भी संदर्भ ग्रंथ होते हैं वो क्या होते हैं आपके द्वितीयक स्रोत होते हैं। अनुक्रमणिका पत्रिका अपन बात कर लेते हैं सारकरण की, सार बात कर लेते हैं सारकरण पत्रिका। सारकरण पत्रिका भी क्या होती है, एक द्वितीयक स्रोत होती है। अनुक्रमणिका पत्रिका भी, जितने भी संदर्भ ग्रंथ है ये सारे क्या होते हैं आपके द्वितीयक स्रोत होते हैं। अब अपन बात कर लेते हैं कि स्रोतों को किन किन व्यक्तियों ने आधार पर बांटा था, यानी कि सूचना स्रोत। तो सूचना स्रोत को दो व्यक्ति थे, एक तो था सी डब्ल्यू हेंसन, एक तो था सी डब्ल्यू हेंसन, एक था डेनिस ग्रोगन। कौन था? डेनिस ग्रोगन। एक सी डब्ल्यू हेंसन था, एक डेनिस ग्रोगन था। सी डब्ल्यू हेंसन ने सूचना स्रोतों को दो भागों में बांटा था। कौन कौन से? प्राथमिक और द्वितीय। सीधा सीधा पूछता है, ऐसी बात नहीं है, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछता है। और जो अपन के ओल्ड क्वेश्चन पेपर हैं पंद्रह सौ उनमें सीधे सीधे इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे भी।
अगला है कि डेनिस ग्रोगन, डेनिस ग्रोगन ने सूचना स्रोतों को तीन भागों में बांटा था, प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय। अब अपन बात कर लेते हैं कि प्राथमिक में कौन कौन से आते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्राथमिक दिया गया है तो प्राथमिक कौन कौन से नहीं है, नहीं तो आपका हो गया है कौन कौन से शोध पत्र और पत्रिकाएं होती है वो आपकी प्राथमिक स्रोत होती हैं। एक सौ पेटेंट भी आपका क्या प्राथमिक है, मानक, या बात कर लेते हैं कि रिसर्च मोनोग्राफ या जो भी व्यवसायिक प्रकाशन होते हैं या जो आपकी पांडुलिपियां होती हैं, ये सारे क्या होते हैं, ये सारे आपके क्या होते हैं, प्राथमिक स्रोत होते हैं। जो सबसे पहले निर्मित किए गए स्रोत होते हैं वो क्या होते हैं, आपके प्राथमिक स्रोत होते हैं। इनके बारे में थोड़ा थोड़ा क्या करना आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला अपना सीधा दे रखा है कि निम्नलिखित में से पेटेंट एक्स किस प्रकार का सूचना स्रोत है, तो आपको मैंने ऊपर बता दिया है कि जो पेटेंट एक्स है वो क्या है, सूचना का प्राथमिक स्रोत है। कभी भी एग्जाम देख लेना, प्राथमिक स्रोत यानी कि सीधी सीधी बात कर लेते हैं कि स्रोत यानी कि जो स्रोत होते हैं इंफॉर्मेशन सोर्स, या उन स्रोत के बारे में बात करें तो स्रोत से तीन या चार क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं और जो अपने ओल्ड क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि पंद्रह सौ क्वेश्चन है वो बहुत होते हैं। कभी आप पढ़ने बैठो तो पंद्रह सौ क्वेश्चन एक साथ करोगे तो कितने होते हैं, लेकिन ये देखो क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा निकालने हैं इस टाइम, क्योंकि एग्जाम टाइम में क्वेश्चन ज़्यादा निकालने से आपको पता लग सकता है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। अगला है कि तैयारी, सेवा, आत्मसारकरण के मुख्य चरण है। तो ये जो तीन मुख्य चरण है ये किसके हैं, तो कौन सी संदर्भ सेवा के हैं, तो आपकी बात कर लेते हैं दीर्घकालीन संदर्भ सेवा के। अब होती क्या है दीर्घकालीन संदर्भ सेवा, तो बात कर लेते हैं doctor S R Ranganathan. Doctor S R Ranganathan ने संदर्भ सेवा को दो भागों में बांटा था। पहली कौन सी थी, त्वरित संदर्भ सेवा। कौन सी, त्वरित संदर्भ सेवा जिसे बोलते हैं रेडी रेफरेंस सर्विस, और दूसरी है दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। कौन सी, दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। अब अपन त्वरित की तो बात नहीं करेंगे क्योंकि त्वरित का थोड़ा सा क्या बड़ा है, अपन बात करेंगे दीर्घकालीन संदर्भ सेवा की। दीर्घकालीन संदर्भ सेवा क्या होती है कि वह संदर्भ सेवा जो किनको दी जाती है, शोधार्थियों को। यानी कि शोधार्थी क्या होते हैं आपके, शोधार्थी क्या होते हैं, जो आपके शोधकर्ता होते हैं, यानी कि जो शोधकर्ता होते हैं, शोधकर्ताओं को किस प्रकार की संदर्भ सेवा दी जाती है, तो वो आपकी दीर्घकालीन संदर्भ सेवा दी जाती है, जिसका टाइम क्या होता है, जब भी कोई पाठक या संदर्भ सेवा की चाहत चाहत करता है तो उस चाहत को क्या करता है कि उसको एक मिनट में यानी कि जल्द से जल्द संपन्न नहीं किया जा सकता। दीर्घकालीन संदर्भ सेवा में क्या लगता है, आपका टाइम लगता है, कितना टाइम लगता है, कई बार समय नहीं पूछते हैं, लेकिन थोड़ा ध्यान रखना है कि इनमें समय लगता है तीस मिनट से ज़्यादा, क्योंकि एक से तीस मिनट का समय किस में लगता है, वो लगता है आपका त्वरित संदर्भ सेवा में, लेकिन तीस मिनट से ज़्यादा एक दिन या अधिकतम एक सप्ताह का टाइम लग सकता है दीर्घकालीन संदर्भ सेवा देने में, यानी कि लाइब्रेरियन को, संदर्भ लाइब्रेरियन होता है पुस्तकालय में उसको। इस प्रकार के थोड़े थोड़े ध्यान रखना। जो दीर्घकालीन संदर्भ सेवा दी जाती है उसमें किस प्रकार के ग्रंथों का प्रयोग किया जाता है, इस प्रकार का सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो किस प्रकार के ग्रंथों का प्रयोग किया जाता है, आपका जो संदर्भ ग्रंथ है, जैसे संदर्भ ग्रंथ कौन कौन से होते हैं, जैसे कि विश्वकोश हो गया, एक आपका इंसाइक्लोपीडिया हो गया, या अपन जो अलग अलग प्रकार के होते हैं जो संदर्भ ग्रंथ होते हैं, उन संदर्भ ग्रंथों का क्या किया जाता है, दीर्घकालीन संदर्भ सेवा देने में प्रयोग किया जाता है। इसके बाद ये तीनों इसके चरण हैं, तैयारी, सेवा, आत्मसारकरण। ये थोड़ा सा क्या है, बड़ा होता है। तैयारी क्या होता है, सेवा क्या होता है, आत्मसारकरण क्या होता है, इतनी जानकारी आपको नहीं रखनी है, आपको नॉर्मल जानकारियां रखनी है। अगला अपना क्वेश्चन है कि प्रलेखों को चार श्रेणियों में किसने विभाजित किया। इंग्लिश में आप देख लेना, ऊपर लिखा हुआ क्वेश्चन भी है कि प्रलेखों को चार श्रेणियों में किसने विभाजित किया था। तो सीधी सीधी बात कर लेते हैं कि जो डॉक्यूमेंट है या प्रलेखों को चार श्रेणियों में किसने विभाजित किया था, तो विभाजित किया था डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने। कौन कौन से? तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने सूचना स्रोतों को चार भागों में विभाजित किया था। कौन से थे? परंपरागत, नव परंपरागत और परंपरागत, नव परंपरागत, अपरंपरागत और मेटाडाटा। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, यानी कि परंपरागत, नव परंपरागत, मेटाडाटा और अपरंपरागत, इनको सभी को क्या रखना, थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको कई बार पूछ लेता है। और यदि कोई क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन को इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि इस प्रकार का क्वेश्चन प्रलेखों के बारे में पूछता है बहुत बार। अगला अपना कि किसी विशेष स्थान की जानकारी के लिए उपयुक्त स्रोत कौन सा है, तो विशेष स्थान की जानकारी के लिए उपयुक्त स्रोत कौन सा आपका, तो वो हो जाएगा आपका कौन सा, गजेटियर। गजेटियर क्या है इसका बिल्कुल राइट आंसर है, क्योंकि इसका उपयोग है वो विशेष स्थान की जानकारी के रूप में किया जाता है। अगला अपना क्वेश्चन है कि बिब्लियोग्राफी शब्द किस भाषा से बना है। दो शब्दों को ध्यान रखना है, एक तो पूछ लेता आपका बिब्लियोग्राफी, एक पूछता आपका क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन, क्योंकि क्लासिफिकेशन से भी क्या आपका क्वेश्चन बनता है, तो एक पूछता आपका क्लासिफिकेशन शब्द और एक पूछता आपका बिब्लियोग्राफी शब्द। तो बिब्लियोग्राफी शब्द है यह बिब्लियोन, यानी कि ग्रीक भाषा के बिब्लियोन से बना है। किससे? बिब्लियोन से। ध्यान रखना, ग्रीक भाषा के बिब्लियोन से बना है कौन सा शब्द, बिब्लियोग्राफी शब्द। जबकि क्लासिफिकेशन शब्द है, यानी कि बात कर लेते हैं क्लासिफिकेशन जो शब्द है वो लैटिन भाषा के क्लासिस शब्द से बना है, यानी कि लैटिन भाषा के क्लासिस शब्द से बना है, इसको थोड़ा ध्यान रखना। और ये जो आपका है ग्रीक भाषा के शब्द से बना है बिब्लियोग्राफी, क्योंकि दोनों का बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। और एक ही शब्द है जो फ्रेंच भाषा से बना है, पुस्तकालय में बहुत बार पूछा भी गया है, बजट। बजट जो शब्द है वो फ्रेंच भाषा के बुट्टच शब्द से बना है। किससे? बुट्टच। इसका थोड़ा ध्यान रख लेना, जो बजट है वो शब्द बना है फ्रेंच भाषा के बुट्टज शब्द से। इसके बाद अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला अपना संदर्भ सेवा की अवधारणा किसने दी थी? तो जो संदर्भ सेवा की अवधारणा है वो विश्व में सर्वप्रथम किसके द्वारा दी गई थी? तो वो आपकी दी गई थी सैमुअल स्वीट ग्रीन के द्वारा। किसके द्वारा? सैमुअल स्वीट ग्रीन के द्वारा। तीन क्वेश्चन बनते हैं, हंड्रेड परसेंट तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन कौन से बनते हैं? पहला क्वेश्चन तो कि कहाँ पे दी गई थी? तो अमेरिका में। कब दी गई थी? तो सन अठारह सौ छिहत्तर में। और किसके द्वारा दी गई थी? तो सैमुअल स्वीट ग्रीन के द्वारा दी गई थी संदर्भ सेवा की अवधारणा। संदर्भ सेवा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाला व्यक्ति कौन था? तो वो आपका था डॉक्टर एस आर रंगानाथन। कौन थे? डॉक्टर एस आर रंगानाथन थे। इसके बाद अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला है कि इंडिया ए रेफरेंस एनुअल क्या है? तो एनुअल का मतलब क्या होता है कि वार्षिक ग्रंथ है इंडिया ए रेफरेंस एनुअल। इसके बाद देखो डिटेल से बात कम करेंगे, क्योंकि जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपके सीधे सीधे पूछे जाएंगे, और इसके साथ जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो आपको मैं साथ साथ बता रहा हूँ, क्योंकि इस प्रकार से क्वेश्चन कभी पूछे जाते हैं।
इसके बाद अपना अगला है कि पर, पुस्तकालय में प्रलेखों के नवीनतम संग्रह प्रदर्शित करना और सेवा का एक प्रकार है। तो पुस्तकालय में जो नवीनतम संग्रह प्रदर्शित किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है? सी एस। सी एस क्या होता है? एक नवीनतम सूचनाएं देने का कार्य करती है। इसके बाद अगली अगले क्वेश्चन की बात कर ले, अगला अपना क्वेश्चन है कि encyclopedia of library and information science सन उन्नीस सौ अड़सठ से 2003 का प्रकाशन कौन है? तो इसका प्रकाशन करता है मार्शल डेकर। कौन करता है? मार्शल डेकर का थोड़ा नाम इसमें ध्यान रखना है, encyclopedia of library and information science में, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में पहले भी पूछा गया क्वेश्चन है। अगला अपना क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कार्डेक्स प्रणाली निम्न कौन सा संबंधित है? तो कार्डेक्स प्रणाली किससे संबंधित है? तो कार्डेक्स प्रणाली को आपको ध्यान रखना है किससे संबंधित है, ये आपकी पत्र पत्रिकाओं से संबंधित है। कमेंट करके बताना है कि कार्डेक्स प्रणाली कब बनी और किस सन में बनी थी और किसके द्वारा बनाई गई थी, क्योंकि कार्डेक्स प्रणाली से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला अपना क्वेश्चन है कि त्रिपत्रक प्रणाली में जांच पत्र का व्यवस्थापन के अनुसार किया जाता है। तो त्रिपत्रक जो प्रणाली है उसमें जांच पत्र का जो व्यवस्थापन है वो किसके अनुसार किया जाता है? तो वो आपका टाइटल यानी कि आख्या के अनुसार किया जाता है। जो त्रिपत्रक प्रणाली थी वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा बनाई गई थी सन 1930 में। कब बनाई गई? सन 1930 में बनाई गई थी भारत में। ये तो आपको पता ही है कि भारत में बनाई गई। कई बार सीधा सीधा पूछ लेता है कि त्रिपत्रक प्रणाली का संबंध किस देश से है, तो आपका किस देश से है? भारत में बनाई गई थी, डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा बनाई गई थी। कब? सन 1930 में। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डेट्रॉइट स्वनिर्गम पद्धति का एक सरलीकृत स्वरूपण है, तो ये किसका है? तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ये कौन सी पद्धति हो जाएगी? आपकी हो जाएगी निवारक पत्ती। कौन सी हो जाएगी? निवारक पत्ती। निवारक पत्ती कब बनाई गई थी, कहाँ पे बनाई गई थी? तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि निवारक पत्ती है वो न्यू जर्सी शहर में, यानी कि न्यूयॉर्क के न्यू जर्सी शहर में बनाई गई थी। कहाँ पे? न्यूयॉर्क के न्यू जर्सी शहर में बनाई गई, इसलिए इसका नाम रखा गया निवारक पत्ती। किसके द्वारा बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी John Cotton Dana, John Cotton Dana के द्वारा बनाई गई। कब बनाई गई थी? तो आपकी बनाई गई थी सन 1900 में। तो इसको भी थोड़ा ध्यान रखना निवारक पत्ती को भी, क्योंकि इससे भी क्वेश्चन आता है बहुत बार। अगला अपना निम्नलिखित में कौन से मोरक्को को जिलबंदी के नाम से जाना जाता है? मोरक्को जिलबंदी होती क्या है? जिलबंदी के बारे में थोड़ा पढ़, पढ़ना है आपको कि जिलबंदी होती है जब भी पुस्तकें क्या है कि फट जाती हैं, कट कट फट जाती हैं, तो जो पुस्तकालय से उनको क्या कर दिया जाता है? जिलबंदी के लिए भेज दिया जाता है। तो जिलबंदी के आपके कुल सात चरण होते हैं। उन सात चरण में पहला पहला चरण होता है कि पूर्ण चरण, पूर्ण पूर्ण चरम जिलबंदी, यानी कि पूर्ण चरम जिलबंदी क्या होती है? तो पूर्ण चरम जिलबंदी होती है जो पुस्तक की रीढ़ होती है या पुस्तक के आवरण, पुस्तक की रीढ़ या पुस्तक की रीढ़ आपको पता है कि जो इस प्रकार की पुस्तक होती है तो इस प्रकार से जो पेज लगे होते हैं वो क्या होती है? पुस्तक की रीढ़ होती है। ऊपर वाला क्या होता है? पुस्तक का ये आवरण होता है। तो जो पुस्तक की रीढ़ और आवरण को पूर्ण चरम से करना, क्या करना? पूर्ण चरम से जिलबंदी करना क्या कहलाता है आपका? पूर्ण चरम जिलबंदी कहलाता है। दो क्वेश्चन याद रख लेना यहाँ पे भी कि पूर्ण चरम से जिलबंदी करना पूर्ण चरम जिलबंदी कहलाता है मोरक्को। और सबसे उपयुक्त चरम किसका होता है, यानी कि जो पुस्तकों की जिलबंदी की जाती है तो उसमें सबसे उपयुक्त चरम या सबसे नरम जो चरम किसका होता है तो वो आपका होता है भेड़ का। ये क्वेश्चन क्या एग्जाम में पहले पूछा गया है, भेड़ का चरम सबसे उपयुक्त होता है जिलबंदी के लिए।
इसके बाद अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला अपना है कि पुस्तक चयन में मांग आपूर्ति यानी कि डिमांड एंड सप्लाई थ्योरी। तो ये जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया था? तो ये आपको पता ही है किसके द्वारा, तो ये मैकोलविन के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया था? एल आर मैकोलविन के द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था? तो आपका दिया गया सन 1925 में। कब दिया गया था? सन 1925 में ये सिद्धांत दिया गया था मैकोलविन के द्वारा, डिमांड एंड सप्लाई थ्योरी। सीधी सीधी बात कर लेते हैं कि जिस प्रकार की पाठ्य यानी कि जिस प्रकार की पुस्तक, एक मिनट, यानी कि कोई भी पाठक यदि पुस्तकालय में आता है तो वो जिस प्रकार की पुस्तक की मांग करता है, जिस प्रकार की पुस्तक की मांग करता है उसे उसी प्रकार की पुस्तक दी जानी चाहिए। ये सिद्धांत किसने दिया था? तो ये सिद्धांत दिया था आपका मांग का सिद्धांत मैकोलविन के द्वारा दिया गया था। इसके बाद अगला अपना कहना है कि सभी, सभी दृष्टांतों, सभी दृष्टांतों की उपस्थिति संपूर्ण आदि के लिए नई पुस्तक की जिलबंदी करने की प्रथम प्रक्रिया क्या होती है? तो जब कोई भी पुस्तक की नई जिलबंदी करने की प्रथम प्रक्रिया आपकी होती है कलेक्शन। इसको तीन नाम से जानते हैं, इसका तीनों नाम ध्यान रख लेना क्योंकि यही क्वेश्चन आता है, प्रथम के बारे में पूछता है, दूसरे के बारे में नहीं पूछता। प्रथम इसका होता है कि पहला होता है कलेक्शन। कलेक्शन इसको ही बोलते हैं अपन, क्या करते हैं कि एकत्रित करना, क्या करना, एकत्रित करना, एकत्रित करना, कलेक्शन करना या समाकलन। समाकलन ये तीनों क्या होते हैं, इसके होते हैं कलेक्शन के नाम होते हैं। इसको थोड़ा क्या कर दिया, इंग्लिश में लिख दिया, तो बहुत सारे स्टूडेंट इस पेपर में भी क्या हो गए थे, कंफ्यूज हो गए थे। एकत्रित करना, समाकलन करना या कलेक्शन करना क्या होता है, जिलबंदी का फर्स्ट प्रक्रिया होती है। इसके बाद अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला अपना क्वेश्चन है कि भारत सरकार में कौन सा नियम पुस्तकालय पुस्तकों के भौतिक सत्यापन के संबंध में दिशा निर्देश प्रदान करता है? तो कौन सा नियम है? तो जीआरएफ नियम यानी कि जनरल फाइनेंशियल रूल 2005 के नियम एक सौ चौरानवे के तहत क्या करता है, पुस्तकालय में पुस्तकों के भौतिक सत्यापन के संबंध में दिशा निर्देश प्रदान करता है। भौतिक सत्यापन के बारे में मैंने आपको सारी पहले के वीडियो में जानकारी दे दी है। पहले के अपने जो आपको पता है कि 170 प्लस वीडियो हैं जो यूट्यूब पे हैं, तो आप उन वीडियो को देख सकते हैं। अब आपके पास टाइम कम है तो आप वीडियो की स्पीड यानी कि ऊपर कॉर्नर में जाके वीडियो की स्पीड बढ़ती है तो वहाँ पे आप वीडियो की स्पीड बढ़ा के उन वीडियो को देख सकते हैं। यानी कि जो भी वीडियो 45 मिनट का है आप उसको ओनली फॉर 25 या 20 मिनट में देख सकते हैं, दो गुना या उसको 1.5 गुना स्पीड बढ़ा के। अगला अपना क्वेश्चन है कि संगठन चार्ट एक संगठन की संरचना को प्रदर्शित करता है, तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्षैतिज और लंबवत प्रदर्शित करता है। अगला कि आर एफ I D तकनीक निम्नलिखित में पुस्तकालय के लिए क्रियाकलाप के लिए उपयोगी उपयुक्त है। तो जो आर एफ I D तकनीक है यानी कि आप इसको इंग्लिश में देख लेना आर एफ I D technology. तो आर एफ I D technology आपको पता है कि किस किससे संबंधित है, तो आपकी परिचालन यानी कि सर्कुलेशन सेक्शन में प्रयोग की जाती है, परिचालन के लिए आगम निर्गम में प्रयोग की जाती है। आर एफ I D तकनीक का निर्माण है वो सन उन्नीस सौ छियालीस में किसके द्वारा किया गया था, लियोन थेरेमिन के द्वारा। ये क्या एक जासूसी उपकरण है, किसके द्वारा बनाई गई थी, लियोन थेरेमिन के द्वारा बनाई गई थी, एक जासूसी उपकरण है। तो इस प्रकार से सभी क्वेश्चनों की अपन बात कर चुके हैं। आगे के जो और भी क्वेश्चन है तो उन क्वेश्चनों को अपन कर लेंगे कल। जितने भी बहुत सारे और क्वेश्चन दिए गए तो इन क्वेश्चनों को अपन कर लेंगे कल। जो लगभग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे ताकि जो भी आपके डाउट हैं या अपने किन्हीं किसी भी प्रकार के कोई क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं।
और अपन यदि आपको मैंने बोल ही दिया कि जो आपके क्वेश्चन है पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन है, इनके लिए भी आप संपर्क कर सकते हो। और भी यदि या किसी प्रकार की कोई स्टूडेंट को डाउट है, कोई टॉपिक से संबंधित समस्या है या अन्य कोई समस्या है तो आप वो भी कॉल कर सकते हो। तो चलो आज के लाइव सेशन का अपन यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।